Like, subscribe and press the bell icon. जय श्री राम। आज हम profit and loss के क्वेश्चंस करेंगे। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। On selling an article for rupees बहत्तर सौ, a person loss thirty six point six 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 percent of its selling price. At what price should be sell it to gain पच्चीस percent on its cost price. तो अगर कोई आर्टिकल बहत्तर सौ रुपये में बेचता है तो उसको इतने का लॉस होता है, तो उसे कितने में बेचना चाहिए कि उसे पच्चीस परसेंट का प्रॉफिट हो, तो कॉस्ट प्राइस बताएँ। चलिए करते हैं। Thirty six point six six percent को हम तोड़ लेते हैं फ्रैक्शनल वैल्यू के लिए, तो बीस प्लस सोलह पॉइंट सिक्स सिक्स परसेंट, तो बीस की वैल्यू होती है एक बटे पाँच गुणा में इसकी एक बटे छः, तो ये हमारा बन गया fractional value eleven upon thirty. Eleven upon thirty, तो इलेवन अपॉन थर्टी जो हमारा फ्रैक्शनल है तो ये लॉस हो गया और ये एस पी हो गया, तो सी पी जो है हमारा फोर्टी वन हो गया क्योंकि लॉस हुआ है हमें। अब सीधा हमें डायरेक्ट निकाल लेना है, तो ये जो थर्टी है वो बहत्तर सौ की वैल्यू है थर्टी, और हमें फोर्टी वन की निकालनी है, और पच्चीस परसेंट की वैल्यू होती है वन बाय फोर, तो पाँच बाय चार की निकालनी है। तो ज़ीरो से ज़ीरो कट जाएगा, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, फोर सिक्स ज़ा थर्टी, और ये हम तीन सौ बराबर फोर्टी वन, तो ये हमारा आ जाएगा। तो ये हमारा कॉस्ट प्राइस हो गया, ये हमारा कॉस्ट प्राइस हो गया सीपी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Ramesh sold a book at a loss of thirty percent. If he had sold it for rate one forty more than he would have made it a profit of forty percent. तो कॉस्ट प्राइस बताइए बुक की। रमेश ने एक बुक बेच पे उसे थर्टी परसेंट का लॉस हुआ, फिर जब उसने, अ, सेल किया वन फोर्टी मोर पे तो उसको प्रॉफिट हुआ फोर्टी परसेंट का। तो कॉस्ट प्राइस हम को बतानी है। तो अगर हम मान लेते हैं कि हमारा सीपी जो है हंड्रेड एक्स है, तो इस पे लॉस हमें हुआ थर्टी परसेंट का, कितने का? थर्टी परसेंट का। तो हमारा सेलिंग प्राइस जो है सेवनटीन, सेवेंटी एक्स हो गया। दूसरे मान लेते हैं कि सीपी हमारा हंड्रेड एक्स है, तो प्रॉफिट हुआ फोर्टी परसेंट का, फोर्टी परसेंट का। तो जो हमारा सेलिंग प्राइस है वो वन फोर्टी एक्स हो जाएगा। He would have made a profit. अब हमें कॉस्ट प्राइस बताना है, तो ये सेलिंग प्राइस इसी के बराबर है। तो अगर हम सेवनटीन एक्स इक्वल में वन फोर्टी एक्स कर लें तो एक्स हमारा जो है दो हो जाएगा। तो कॉस्ट प्राइस जो है हमारी एक्स की वैल्यू दो आ गई, तो कॉस्ट प्राइस हमारी दो सौ रुपये हो जाएगी। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। A man sell his good at 10% profit and he purchased it for rate 20 less and sold it for rate 20 more. He would have gained 40%. What was the initial cost price? मान लीजिए हमारा सीपी जो है वो हंड्रेड एक्स है और प्रॉफिट जो है दस परसेंट का है। प्रॉफिट परसेंट जो है, प्रॉफिट जो है वो दस परसेंट का है और सेलिंग प्राइस हो गया हमारा एक सौ दस एक्स, एक सौ दस एक्स हो गया। और दूसरे पे हमें हुआ है, अ, बीस परसेंट, बीस लेस हुआ है और फिर बीस मोर और फोर्टी परसेंट का, अ, प्रॉफ-, वो प्रॉफिट हुआ है। तो हमें इनिशियल कॉस्ट निकालनी है। तो ये जो हमारा न्यू सीपी हो जाएगा, जो हमारा न्यू सीपी होगा उस पे हमें hundred minus hundred x minus twenty और न्यू सेलिंग प्राइस जो होगा हमारा, न्यू एसपी जो होगा हमारा, तो वो होगा एक सौ दस, एक सौ दस एक्स प्लस ट्वेंटी। तो अब एक सौ दस एक्स जो है हमारा एक सौ दस एक्स प्लस ट्वेंटी, वो forty percent one forty profit हुआ हंड्रेड, इसके बराबर है।
बस अब हमें ये इक्वेशन सॉल्व कर लेनी है। तो ये एक सौ दस एक्स प्लस ट्वेंटी और ये यहाँ से एक सौ चालीस एक्स और इसका चालीस परसेंट निकालेंगे तो ये हो जाएगा ट्वेंटी एट। अब इक्वेशन हमें बना लेनी है तो ये हमारा हो जाएगा फोर्टी एट अपॉन में इंटू थर्टी एक्स। तो एक्स की जो वैल्यू है वो आ जाएगी सिक्सटीन, सिक्सटीन थ्री वन ज़ा, थ्री वन ज़ा थ्री और थ्री सिक्स ज़ा एटीन, तो एक्स की वैल्यू सिक्स सिक्सटीन आ गई, तो हमारा जो कॉस्ट प्राइस है वो वन सिक्सटी हो जाएगा। चलते हैं नए क्वेश्चन पे। A man sell out an article at a profit of 25% and he bought it at 25% less and sold it for rate 25 less. He would have still gained 25%. Find the cost price. तो सीपी हमारा हंड्रेड एक्स है, पच्चीस परसेंट का हमको प्रॉफिट हुआ, तो सेलिंग प्राइस जो है हमारी वन ट्वेंटी फाइव एक्स हो गई। तो न्यू सीपी पे कितना हमको हुआ है लेस, तो पच्चीस परसेंट का लेस हुआ है, तो सेवेंटी फाइव न्यू सीपी है ये सेवेंटी फाइव एक्स। और न्यू एसपी जो है तो उस पर हमको कितना आ, हुआ है twenty five less, twenty five rate, rate में परसेंट में नहीं है, तो ये one twenty five x minus twenty five. अब हमें he would have still gain twenty five percent, तो ये हो जाएगा one twenty five x minus twenty five, तो फाइव ट्वेंटी फाइव तो फाइव अपॉन फोर और पिचहत्तर एक्स। तो ये हमें इसको फाइंड करना है। तो ये हो जाएगा हमारा one twenty five x minus twenty five into five upon में four into seventy five x, seventy five x. तो अब इसे हम पच्चीस से काट लेते हैं, पच्चीस पंजे तो ये फाइव एक्स और ये थ्री, थ्री एक्स हो गया, तो और ये चार पंजे बीस, बीस एक्स और बीस एक्स माइनस फोर और ये हो गया आपका पंद्रह। तो फाइव एक्स इंटू फोर, तो जी एक्स की वैल्यू आ गई आपकी ज़ीरो पॉइंट एट। तो सी पी जो हो गया हमारा, सी पी जो हो जाएगा हमारा एट्टी हो जाएगा। तो अब आप, अब आप लोगों को क्वेश्चन समझ में आ रहे हैं? कमेंट में मुझे बताइएगा कि क्वेश्चंस कैसे लग रहे हैं आप लोगों को। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। A man sell an article 5% above its cost price. If he, if he had bought it at 5% less than what he had paid for it and sold it at rate 2 less, he would have gained 10% the cost price of the article. तो मान लेते हैं सीपी हमारा सौ एक्स है, तो एसपी जो है हमारा एक सौ पाँच एक्स हो गया। अब न्यू जो हमारा सी, न्यू सीपी जो होगा हमारा, तो कितना है उस पर फाइव परसेंट, तो नाइन्टी फाइव एक्स हो जाएगा। और एसपी जो है हमारा, अ, new SP, new SP है ये, तो ये हो जाएगा एक सौ पाँच एक्स माइनस दो, या दो लेस है ना रेट में है तो ऐसे लिखेंगे हम। अब हम इसको भी सॉल्व कर लेते हैं, तो एक सौ पाँच एक्स, अ, माइनस दो इक्वल टू कितने का, अ, प्रॉफिट है, एक सौ दस अपॉन में, अ, सौ और नाइन्टी फाइव एक्स। अब इस, तो ये हमारा हो जाएगा सीपी चार सौ। मैंने ये फटाफट लिख दिया है, आप लोग इसे कैलकुलेट कर लीजिए, हो जाएगा इजीली, और आप लोगों को सॉल्व भी करना आ जाएगा अगर आप लोग एक बार खुद से करके देखेंगे। इसलिए मैंने सीधा डायरेक्ट, अ, कॉस्ट प्राइस लिख दिया है, इसको आप लोग खुद सॉल्व करिएगा और कमेंट में मुझे लिख के बताइएगा कि आप लोगों ने इसे कैसे सॉल्व किया। अब हम एक, अ, थोड़ा सा बेसिक नॉलेज लेते हैं। अगर मान लीजिए कोई आर्टिकल है और उसका सेलिंग प्राइस इक्वल है और उस पर प्रॉफिट परसेंट जो है वो दस सेम हो रहा है, लॉस भी दस परसेंट प्रॉफिट भी दस परसेंट, तो इस केस में हमेशा ऑलवेज क्या होता है, लॉस होता है। और उसका फॉर्मूला होता है loss percent equal to X square upon में हंड्रेड। जब भी कोई आर्टिकल जिसका सेलिंग प्राइस इक्वल हो और प्रॉफिट परसेंट और लॉस परसेंट सेम हो रहा हो, जैसे दस दस परसेंट, तो ऑलवेज लॉस होता है और उसका ये फॉर्मूला होता है। ये छोटी सी ट्रिक है जो हमको क्वेश्चन आगे करने में हेल्प करेगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। Ram sold two horses at the same price. In one gets profit of ten percent और अदर गेट्स लॉस टेन परसेंट। तो राम को क्या होगा? तो सबसे पहले हम देखते हैं, एक हॉर्स, हॉर्स वन और हॉर्स टू, दस प्रॉफिट हुआ दस परसेंट का, लॉस हुआ दस परसेंट का, तो नेट लॉस हमें कितना होगा, क्योंकि ऑलवेज लेस लॉस होता है, तो दस स्क्वायर अपॉन में हंड्रेड, तो कितना हो जाएगा, एक परसेंट का लॉस। ये एसएससी वगैरह में आ जाते हैं क्वेश्चंस। अब इसका ही एडवांस वर्जन हम देखते हैं जो कि बैंकिंग वगैरह में आते हैं। चलिए, a house and a shop were sold for rate one lakh in this transaction. The house sale resulted into twenty percent loss and the shop sale resulted in twenty percent profit. तो इंटायर ट्रांजैक्शन बतानी है हमको क्या हुई। चलिए स्टार्ट करते हैं। ये हाउस हो गया, ये शॉप हो गया, इस पे हमको ट्वेंटी परसेंट का लॉस हुआ है, लॉस, और इस पे हमको बीस परसेंट का प्रॉफिट हुआ है। तो जो है नेट लॉस जो है हमेशा लॉस होता है, नेट लॉस परसेंट जो होगा हमारा तो बीस गुणा बीस अपॉन में सौ, चार परसेंट का हो जाएगा। लेकिन हमें एंटायर ट्रांजैक्शन बतानी है तो हम क्या करेंगे, टोटल एसपी देखेंगे। एक लाख का है तो टोटल एसपी जो है हमारा वो दो लाख के हो जाएगा, और नेट लॉस जो है वो हमको चार परसेंट का हुआ है, तो चार परसेंट एक बटे पच्चीस। तो अगर हमारा लॉस ये है, ये लॉस है, ये कॉस्ट प्राइस है, तो एसपी जो है चौबीस हो जाएगा, तो दो सौ के अपॉन में चौबीस, तो एक बाय बारह का हमको लाख का लॉस हो जाएगा, एक बाय बारह का लॉस हो जाएगा हमें।
चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A man buy twenty pens, twenty pens, pens plus sixteen books, कितना होगा cost price? Three sixty. He sell pen at profit, pen पे उसे प्रॉफिट हुआ बीस परसेंट का प्रॉफिट, और बुक पे नहीं, पेन पे फोर्टी एंड बुक पे पच्चीस परसेंट का प्रॉफिट, पच्चीस परसेंट का प्रॉफिट। तो ओवरऑल जो गेन हुआ वो एक सौ बीस रुपये का हुआ। तो हमको पेन की कॉस्ट प्राइस बतानी है। तो यहाँ पर हम लगाएंगे एलिगेशन रूल। तो फोर्टी परसेंट प्रॉफिट हुआ और पच्चीस परसेंट का प्रॉफिट हुआ, और कितने पे? एक सौ बीस रेट पे। तो एक सौ बीस और ओवरऑल कितना है? थ्री सिक्सटी। तो एक सौ बीस अपॉन में थ्री सिक्सटी इंटू हंड्रेड, तो ये आ गया सौ बटे तीन। तो यहाँ सौ बटे तीन, तीन इधर लिख देंगे तो एक सौ बीस और ये पिचहत्तर वन में सौ, तो ये हमारी, अ, वैल्यू हो जाएगी बीस और ये पच्चीस। तो कॉस्ट प्राइस का जो, अ, रेशियो है, कॉस्ट प्राइस का रेशियो जो है फाइव अपॉन फोर आ जाएगा। तो अब थ्री सिक्सटी को हम फाइव अपॉन फोर में डिवाइड कर देंगे तो ये हो जाएगा दो सौ और ये हो जाएगा वन सिक्सटी। तो बीस पेन और सोलह बुक्स, तो सबका रेट आ जाएगा दस दस। तो कॉस्ट प्राइस पूछी थी पेन की, तो दस आ गया हमारा आंसर। ये हमारा दस हो गया आंसर। थोड़ा मैंने नीचे लिख दिया बस। रेशियो जब आ जाएगा तो आप इसको थ्री सिक्सटी को जो है फाइव बाय फोर में कर देंगे तो दो सौ अपॉन में वन सिक्सटी हो जाएगा। फिर बीस पेन है और सोलह बुक, तो ये आपका दस और दस आ जाएगा। अब आपको क्लियर हो जाएगा आसानी से। एक बार आप लोग ये क्वेश्चन सारे घर में भी ट्राई कीजिएगा, और अगर आपको ये क्वेश्चंस अच्छे लग रहे हैं तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ऑन कर लीजिए।